Welcome to my YouTube channel मैं Sunita Goyal cook with love में आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं आप लोगों के साथ white sauce pasta की रेसिपी शेयर करूँगी। बहुत ही टेस्टी बनके तैयार होता है। ये बड़े और बच्चों को दोनों को बहुत पसंद होता है। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। यहाँ मैंने पैने पास्ता लिया है और पतीले में पानी गर्म करेंगे। उसमें हम नमक डाल देते हैं, ऑयल डाल देंगे और पानी गर्म हो जाने के बाद हम अपने पास्ता ऐड कर देंगे। इनको हल्का सा बॉईल कर लेंगे, बहुत ज़्यादा कुक नहीं करेंगे। और यहाँ हम अपनी सब्ज़ी देख लेते हैं। यहाँ मैंने स्वीट कॉर्न लिया है, गाजर ली है, लहसुन लिया है और ये गोभी है, प्याज है, स्लाइसिस में कट कर लिया है और ये शिमला मिर्च है और ये मैंने प्रोसेस चीज़ लिया है। अब सब्जियाँ आप सभी को कट कर लेंगे। पास्ता हमारा बॉईल हो चुका है। अब हम पैन में एक चम्मच ऑयल डालेंगे। ऑयल गर्म होने के बाद हम इसमें लहसुन ऐड कर देते हैं, जो चॉप करके रखा था हमने, पाँच से दस कली ली हैं हमने। प्याज ऐड कर देते हैं। एक बड़े साइज़ का मैंने स्लाइसिस में प्याज कट किया था। अब इसके बाद थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे। शिमला मिर्च हमने एक ली थी, गोभी लिया था जिसको मैंने कट कर लिया था, गाजर लिया है। इसको इन सभी सब्जियों को हम अच्छे से फ्राई कर लेते हैं। मटर ली है। यहाँ हम अपना दूध बॉईल होने रख देते हैं। एक प्याज के ऊपर तेज पत्ता लेंगे, उस पर तीन चार लौंग लगा के दूध में बॉईल होने रख देंगे। जब हम दूध बॉईल होने लगे उसके बाद ये प्याज हमें दूध में डाल देनी है और एक दालचीनी का टुकड़ा ऐड करेंगे इसमें और इसको लो फ्लेम पे पकने देते हैं। तीन चार कली लहसुन की डाल देते हैं। इधर हम पैन में एक चम्मच ऑयल में दो चम्मच हम मैदा ऐड कर देते हैं। इसको हल्का सा भूनेंगे और उसी में थोड़ा थोड़ा करके जो हमने दूध बॉईल होने रखा था उसको थोड़ा थोड़ा करके ऐड करेंगे इसमें। इसमें किसी तरह के लम्स नहीं पड़ने चाहिए। ये अच्छे से कुक हो चुका है एवं इसमें जो सब्जियां हमने रखी थी फ्राई करके उन सभी को इसमें ऐड कर देते हैं और अपने जो पास्ता बॉईल करके रखे थे उनको भी ऐड कर देते हैं और हम इनको चला लेते हैं। चिली फ्लेक्स ऐड करेंगे, काली मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे, चार पांच काली मिर्च का पाउडर है और ये प्रोसेस चीज़ है, इसको भी हम कद्दूकस कर देते हैं और हल्का सा इसको लो फ्लेम पर पका लेते हैं ताकि ये इनका फ्लेवर अच्छे से आपस में मिक्स हो जाए। पास्ता हमारा बनके तैयार हो गया है। बाउल में ट्रांसफ़र करते हैं। बहुत ही इजी तरीके से बनके तैयार हो गया है। सच में आप मेरे तरीके से बनाइए, ट्राई ज़रूर करिए। आपके फैमिली में सभी को, बच्चों को, बड़ों को बहुत ही अच्छी पसंद आएगा। रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें।